हाय गाइस, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ लौकी की एकदम नए तरीके की सब्ज़ी। इस तरीके से अगर आप सब्ज़ी एक बार बना करके अपने घर वालों को खिलाओगे ना, विश्वास कीजिए इतना ज़्यादा उन्हें पसंद आएगी कि हर रोज़ इसी सब्ज़ी को बनाने की डिमांड करेंगे। और वैसे भी लौकी काफ़ी कम लोग खाना पसंद करते हैं, तो उन्हें नए तरीके से अगर आप सब्ज़ी बना करके सर्व करोगे ना, पसंद ज़रूर आएगी। तो चलिए सब्ज़ी को बनाना शुरू करेंगे। सबसे पहले हमें चाहिए लौकी। तो मैंने यहाँ पर ये आधा किलो की लौकी लिया हुआ, एकदम सॉफ्ट लौकी है ये। लौकी का हमें छिलका उतार लेना है। तो इस लौकी को हम दो तरीके से इस्तेमाल करने वाले हैं। पहला तो हम सब्जी बना लेंगे, दूसरा जो इसके अंदर जूस निकलेगा ना, उसका भी हम यूज़ करेंगे। तो लौकी को बड़े टुकड़े में चॉप कर लिया है मैंने और फिर हमें लौकी को कद्दूकस करना है। तो छोटा वाला जो कद्दूकस आता है ना, इससे हम करेंगे ताकि जो लच्छे निकलें वो छोटे-छोटे निकलें। तो सारी लौकी मैंने यहाँ पर कद्दूकस कर लिया है। लौकी में काफ़ी सारा जूस रहता है। अगर आप और ज़्यादा जूस निकालना चाहते हैं लौकी से तो हम इसमें ऐड करेंगे नमक। तो मैं यहाँ पर काला नमक यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो सफ़ेद नमक यूज़ कर सकते हैं। एक चम्मच नमक लीजिए, लौकी में ऐड करिए और मिक्स करके दो मिनट के लिए छोड़ दीजिए। उसके बाद एक कॉटन का कपड़ा ले लीजिए और लौकी को जो है हम ऐड करेंगे। चारों तरफ से कपड़े को पकड़ करके हल्के हाथों से प्रेस करते हुए सारा जूस निकाल लेंगे। ये देखिए बहुत सारा जूस निकल आया है। उसके बाद एक चाय वाली छन्नी ले लीजिए और ग्लास में हम छान करके जूस को पी जाएंगे। तो ये हमारे सेहत के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद हो जाता है। ये जो लौकी के लच्छे बचे हुए हैं ना, इसे हम साइड में रख देते हैं और मसाला तैयार करेंगे। तो एक ग्राइंडिंग जार लिया है मैंने और हम इसमें ऐड करेंगे प्याज। तो एक मीडियम साइज़ की प्याज को बड़े टुकड़े में चॉप करके ऐड करेंगे। साथ में मैंने यहाँ पर लिया है एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अगर आपके पास पेस्ट नहीं है तो आप यहाँ पर अदरक और लहसुन यूज़ कर सकते हैं। साथ में एक चम्मच जीरा ऐड कर दिया है मैंने। एक बड़ी इलायची और एक छोटी इलायची ऐड करेंगे। इसी के साथ हम इसमें आठ दस काली मिर्च के दाने ऐड करेंगे। थोड़ा सा पत्थर का फूल ऐड करेंगे, इससे मसाले में खुशबू बहुत अच्छी आएगी। और एक टुकड़ा दालचीनी का, आपके घर पे जो भी खड़े मसाले अवेलेबल है आप वो यूज़ कर सकते हैं। एक तेज़पत्ता मैंने ऐड किया है और इसी के साथ हम इसमें एक चम्मच पोस्तो दाना ऐड करेंगे, यानी खसखस। थोड़ा सा पानी डाल करके मसाला ग्राइंड कर लेंगे। ये हमारा मसाला हो गया है तैयार। अब हम ले लेंगे लौकी। तो ये लौकी का जो लच्छा है इसमें हम एक चम्मच भर करके बेसन ऐड करेंगे। बाइंडिंग के लिए बेसन यूज़ करना बहुत ज़रूरी है। एक चम्मच मसाला ऐड कर देते हैं। एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर ऐड करेंगे। इसी के साथ आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे।
साथ में एक चम्मच नमक ऐड करेंगे। आप अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा नमक करिएगा। सभी चीज़ों को मिक्स कर देते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पर लिया हुआ है एक प्लेट। प्लेट में हम थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे और अपने लौकी को रख करके प्रेस कर देते हैं। इस तरीके से फैला दीजिए पूरी प्लेट में। उसके बाद इसे पकाने के लिए हम एक कढ़ाई गर्म होने के लिए रखेंगे। इसमें एक ग्लास पानी ऐड करेंगे। पानी गर्म हो रहा है, एक हम यहाँ पर स्टैंड रखेंगे और प्लेट उठा करके रख देते हैं। मीडियम फ्लेम पे ढक करके पाँच मिनट के लिए छोड़ दीजिए। पाँच मिनट में ना ये अच्छी तरह से पक जाएगा। पकने के बाद हमें इसे जो है बाहर निकाल करके थोड़ी देर ठंडा होने के लिए रख देना है। जब ये ठंडा हो जाएगा इसे हमें कट कर लेना है। तो इसे मैं तिरछा कट कर रही हूँ ताकि ये बर्फ़ी के जैसे कट होकर के तैयार हो। एक निकाल करके दिखाती हूँ, ये देखिए इस तरीके से अच्छा दिखेगा ये। उसके बाद हम एक कढ़ाई गर्म होने के लिए रखेंगे और इसमें एक चम्मच भर करके रिफाइंड ऑयल ऐड करते हैं। ऑयल गर्म होने के बाद ये हम इसे फ्राई करेंगे। तो आप जो है मीडियम फ्लेम पे आराम से इसे फ्राई कर लीजिए। कलछी से अलट पलट करते ही दो तीन मिनट में फ्राई हो जाता है। इसे फ्राई करने में आपको टाइम नहीं लगेगा। तो जैसे ही आप देखो कि काफ़ी क्रिस्पी ये दिखने लगा है ना, कलर ब्राउन कलर आ चुका है, तो इसे हम ऑयल से बाहर निकालेंगे और हमें सारा इसी तरीके से फ्राई करके तैयार करना है पहले। फिर हम जो है ग्रेवी बनाना शुरू करेंगे। तो जो ऑयल बचा हुआ है ना, इसी में हम ग्रेवी बनाएंगे। तो एक चम्मच जीरा ऐड कर देते हैं। साथ में हम इसमें ऐड करेंगे तेज़पत्ता और इसी के साथ दो मैंने यहाँ पर सूखी लाल मिर्ची ऐड कर दिया है। साथ में हम इसमें ऐड करेंगे एक चौथाई चम्मच हींग। हींग डालने से सब्जी में बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। थोड़ा सा प्याज बारीक चॉप की हुई ऐड किया है मैंने और मिक्स कर देंगे। जैसे ही आप देखो प्याज आपकी हल्की सी सॉफ्ट हो गई है। फिर इसमें हम ऐड करेंगे एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर। कम ज़्यादा कर सकते हैं, सब्जी आप ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं ना तो थोड़ा ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं। एक चम्मच धनिया पाउडर ऐड कर दिया है मैंने और मिक्स कर देंगे। बहुत ही प्यारा सा कलर आ चुका है यहाँ पर। फिर इसमें हम मसाला ऐड करेंगे और मिक्स कर देंगे। गैस का फ्लेम लो रखेंगे और लो फ्लेम पे मसाले को हम आठ दस मिनट तक पकाएंगे। जितना अच्छे से और धीमी धीमी आंच में आप मसाले को पकाओगे उतना अच्छा टेस्ट आएगा मसाले का। साथ में एक चम्मच नमक ऐड कर देंगे। नमक डाल देने से ना मसाला आपका जलता नहीं है और अच्छे से पकता है। तो आप अपने स्वाद के अनुसार नमक कम ज़्यादा करिएगा। जैसे ही आप देखो कि अच्छी तरह से मसाला पक चुका है, सौंधी सौंधी सी खुशबू मसाले से आने लगी है। एक चम्मच हम इसमें ऐड करेंगे दही। तो एकदम गाढ़ी गाढ़ी दही यहाँ पर लिया है मैंने। ये बिल्कुल भी जो है ना दही खट्टी नहीं है, एकदम नॉर्मल दही है। तो दही ऐड करने से ग्रेवी का कलर बहुत अच्छा आएगा और टेस्ट भी अच्छा आता है। हल्का सा खट्टा फ्लेवर जो आ जाएगा ना वो बहुत अच्छा लगेगा। उसके बाद हम इसमें एक कप पानी ऐड करेंगे। आपको जितना ग्रेवी चाहिए ना उस हिसाब से पानी की क्वांटिटी आप कम ज़्यादा करिएगा। मिक्स करने के बाद हम इसमें आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे।
इसी के साथ हम इसमें ऐड कर देते हैं थोड़ा सा धनिया। जैसे ही आप देखो कि ग्रेवी से उबाल आना शुरू हो चुकी है, फिर इसमें हम ऐड कर देंगे लौकी का जो हमने बना करके रखा था, इसे ऐड कर दीजिए। एक बार मिक्स कर देते हैं और लो फ्लेम पे इसे हम पाँच मिनट के लिए छोड़ देते हैं। पाँच मिनट के बाद जैसे ही आप कैप उठाओगे, आप देखोगे कि यहाँ पर बहुत ही प्यारा सा कलर दिख रहा है और आपकी सब्जी ये जो है पक करके तैयार हो चुकी है। फ्लेम ऑफ कर दीजिए और इस सब्जी को हम पाँच मिनट के लिए रख देंगे सेट होने के लिए। जब ये पाँच मिनट बाद सेट हो जाएगी ना, एकदम नॉर्मल ठंडी रहेगी, फिर इसे हम सर्व करेंगे तो बहुत ही टेस्टी लगेगी खाने में। उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को ये लौकी की नए तरीके की सब्ज़ी पसंद ज़रूर आएगी। घर पे बना के ट्राई ज़रूर करिएगा। रेसिपी कैसी लगी comment करके comment बॉक्स में बताइएगा। मिलते हैं एक नई रेसिपी में। बाय।